Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel LearningWithPace. हम लोग आज बात करेंगे इस टॉपिक में mid day meal scheme के बारे में। आप मेरे साथ Instagram एंड टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। चलिए अब अपना टॉपिक शुरू करते हैं, mid day meal scheme. ये जो स्कीम है ना, mid day meal scheme, इसका नाम पहले कुछ और था। नाम था national programme of nutritional support to primary education, in short N P N S P E. अब ये नाम फिर चेंज कर दिया गया। क्यों चेंज किया गया, पहले क्या नाम था, क्यों था, ये सारी चीजें अब हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये जो नाम था national programme of nutritional support to primary education, इसको इंट्रोड्यूस किया था इस प्रोग्राम को 15 अगस्त 1995 में। तो इसमें ये कहा गया था कि इस प्रोग्राम में जो प्राइमरी एजुकेशन के बच्चे हैं, प्राइमरी एजुकेशन के जो बच्चे हैं उनको ना न्यूट्रिशनल सपोर्ट दी जाएगी, मतलब स्कूल में उनको मील प्रोवाइड की जाएगी, खाना प्रोवाइड किया जाएगा, एंड ऐसा खाना जिससे बच्चे को न्यूट्रिशन मिले। लेकिन फिर हुआ ये, इस प्रोग्राम को रिवाइज किया गया। तो इस प्रोग्राम में पहले ऑलरेडी प्राइमरी एजुकेशन के बच्चे थे, फिर इसको रिवाइज करके इसमें अपर प्राइमरी, अपर प्राइमरी एजुकेशन के जो बच्चे हैं उनको भी इंक्लूड कर लिया गया। तो जब इनको इंक्लूड किया गया तो इस प्रोग्राम का नाम चेंज कर दिया गया अक्टूबर 2007 में, और नाम क्या रखा गया, national programme of mid day meal in school, which is popularly known as mid day meal scheme. ठीक है, तो mid day meal scheme का पूरा इस प्रोग्राम का नाम है national programme of mid day meal in schools, जिसे आप आज के टाइम पर mid day meal scheme के नाम से जानते हो। तो ये चीज याद रहेगी कि पहले नाम क्या था, बाद में नाम क्या पड़ा, और नाम जो है उसको रीनेम क्यों करना पड़ा। रीजन ये था कि पहले ये प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन के बच्चों के लिए था, फिर बाद में इसमें जो है अपर प्राइमरी के बच्चे भी इंक्लूड किए गए, तो इसीलिए फिर इसका नाम भी चेंज करना पड़ा। अब इसके कुछ सिग्निफिकेंट पॉइंट देखो। ये जो प्रोग्राम, मील प्रोग्राम स्कूल में चलाया गया था, ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्कूल मील प्रोग्राम था। इसका मेन एम था यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ प्राइमरी एजुकेशन, कि प्राइमरी एजुकेशन जो है वो सभी बच्चों को मिले विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन, चाहे बच्चे किसी कलर, कास्ट, क्रीड से हों, एंड उन सभी बच्चों को फिर स्कूल में मील प्रोवाइड किया जाएगा। अच्छा, एक चीज ध्यान रखना, मील क्या होगा, mid day, that means lunch में मील प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है, लंच प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा ये वन टाइम मील होगा, ध्यान रखना, वन टाइम मील होगा ये।
एंड इसमें जो बच्चों को खाना मिलेगा वो कुक्ड मिलेगा, पका पकाया खाना मिलेगा हर बच्चे को जो प्राइमरी एंड अपर प्राइमरी के बच्चे हैं। तो एज ग्रुप क्या हुई, सिक्स टू फोर्टीन। ओके, इसके अलावा फिर एक क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि भाई पहले ऐसी कौन सी स्टेट थी जिसने mid day meal scheme को इंप्लीमेंट किया था, तो वो है तमिलनाडु। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब हम ऑब्जेक्टिव्स की बात करते हैं कि भाई mid day meal scheme का ऑब्जेक्टिव क्या था। हर चीज के पीछे कुछ ना कुछ रीजन, कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था। तो पहले ऑब्जेक्टिव पढ़ने से पहले छोटी सी एक आपको ना मैं बैकग्राउंड बता देती हूँ जो रियलिटी थी बेसिकली। देखो आप सभी को पता है बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो पुअर बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, इनको हम डिसएडवांटेज्ड सेक्शन भी बोल सकते हैं। तो ये लोग क्या थे कि ऑलरेडी दो वक्त की रोटी का इंतजाम बड़ी मुश्किल से कर पाते थे, तो इसीलिए जो पेरेंट्स थे वो अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते थे, क्योंकि वो सोचते थे कि भाई बच्चे को भी अपने साथ काम पे लगा लेते हैं, दो पैसे एक्स्ट्रा कमा लेंगे। तो ये क्या करते थे पेरेंट्स अपने बच्चों को, जो पुअर फैमिली से बिलोंग करने वाले पेरेंट्स हैं, वो क्या करते थे अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते थे। और स्कूल में ये देखा गया, स्कूल कमेटी ने ये देखा कि बच्चे स्कूल में आ ही नहीं रहे हैं, तो रीज़न ये पाया गया कि भाई जो पुअर फैमिली से बिलोंग करने वाले बच्चे हैं ना, उनको काम पे लगा देते हैं उनके पेरेंट्स, ताकि दो वक्त की एटलीस्ट रोटी के लिए पैसा कमाया जाए। दूसरा ये देखा गया कि बच्चे जो है भूख के मारे मर रहे हैं, मेलन्यूट्रिशन हो रहे हैं बच्चे, तो इसीलिए ये स्कीम लाई गई थी। अब इस स्कीम के पीछे बहुत रीज़न थे। पहला रीज़न तो ये था कि बच्चे भूखे ना रहें एंड बच्चों को भरपूर खाना मिले। इसके अलावा जो खाना मिलेगा वो न्यूट्रिशियस होगा एंड इसके अलावा मेलन्यूट्रिशन ना हो बच्चों में, किसी भी पोषण की कमी ना हो। नेक्स्ट पॉइंट है कि भाई जो डिसएडवांटेज्ड सेक्शन के बच्चे हैं वो स्कूल नहीं आते थे, अब वो डेली स्कूल आएंगे सिर्फ इसलिए कि भाई उनको खाना मिलेगा, एक टाइम का खाना उनको अच्छे से पेट भर मिलेगा। तो एटलीस्ट जब वो स्कूल आएंगे, इस लालच में कह लो या इस टेम्पटेशन में कह लो, तो वो स्कूल आकर कुछ ना कुछ तो पढ़ेंगे ही। तीसरा पॉइंट ये था, तीसरा ऑब्जेक्टिव ये था कि सोशलाइजेशन होगा। क्लास में हर एक वर्ग के बच्चे होते हैं, हर एक कास्ट के बच्चे होते हैं, राइट। तो सब बच्चों को जब मिड डे मील दिया जाएगा, सब बच्चे साथ में बैठ के खाएंगे, तो उनके बीच में इक्वालिटी आएगी, सोशलाइजेशन आएगा। नेक्स्ट है to retain children studying in class one to eight. तो एलिमेंट्री एजुकेशन अच्छे तरीके से प्रोवाइड की जाए। इसके अलावा जो बच्चे फर्स्ट टू एट्थ क्लास के बच्चे वो क्लास में रिटेन रहें, डेली आए, उनकी अटेंडेंस लगे, एंड वो जब स्कूल आएंगे उनको खाना मिलेगा, या ये कह लो खाने के लिए स्कूल आएंगे, तो एटलीस्ट वो क्या करेंगे, स्कूल तो आएंगे ना। तो इससे क्या होगा, क्लास में बच्चे डेली आएंगे और हम देखेंगे कि भाई हम बच्चों को इस तरीके से मिड डे मील के थ्रू रिटेन कर सकते हैं क्लासेस में। नेक्स्ट है बच्चों को न्यूट्रिशनल सपोर्ट देने के लिए इस स्कीम को निकाला गया। इसके अलावा एक और रीजन था जो बहुत इंपॉर्टेंट था कि भाई जो लोकल, अ, ऐसी विमेन है, जो दलित विमेन हो गई बेसिकली, या जो पुअर विमेन हो गई, उनको एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगा, क्योंकि खाना बनाने के लिए किसी न किसी को तो रखना है, तो इनको काम पर रख लिया जाता था, ठीक है। तो ग्रास रूट लेवल पर लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, उन विमेन को जो गरीब हैं। नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, न्यूट्रिशनल स्टैंडर्ड्स। मतलब ये बोला गया कि भाई प्राइमरी एंड अपर प्राइमरी के जो बच्चे हैं उनको कितना न्यूट्रिशन मिलना चाहिए। तो अगर प्राइमरी क्लासेस के बच्चों की बात करें, जो फर्स्ट से लेके फिफ्थ क्लास तक के बच्चे हैं, उनको 450 कैलोरीज दी जाएगी एंड 12 ग्राम प्रोटीन दिया जाएगा, ठीक है। मतलब फूड के थ्रू उनको 450 कैलोरी एंड जो प्रोटीन है वो 12 ग्राम दिया जाएगा। वेयर एज अगर अपर प्राइमरी क्लासेस की बात करें तो इन बच्चों के लिए जो कैलोरी सेट की गई वो थी 700 एंड इसके अलावा खाने के थ्रू 20 ग्राम प्रोटीन इनको प्रोवाइड किया जाएगा। तो इससे होगा ये कि बच्चों को खाना तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में वो खाना न्यूट्रिशियस होगा। And time to time quality भी चेक होती रहेगी। क्वालिटी चेक करने के लिए एक मैनेजमेंट कमेटी के मेंबर थे जो क्वालिटी चेक करते थे, हर एक आइटम का एगमार्क चेक करते थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि बच्चों को फूड के थ्रू कैलोरी एंड इसके अलावा प्रोटीन तो दिया ही जाएगा, लेकिन माइक्रो न्यूट्रिएंट्स इनको दिए जाएंगे बच्चों को टैबलेट्स एंड डीवॉर्मिंग मेडिसिन से। फिर इसके अलावा इस स्कीम को कहां कहां किन किन स्कूल्स में लागू किया गया, तो देखिए हर गवर्नमेंट स्कूल में एंड गवर्नमेंट एडेड स्कूल में इनको जो है इम्प्लीमेंट किया गया। इसके अलावा आप ना कुछ एनजीओज में भी देखोगे कि कुछ एनजीओज में भी इसको, इस स्कीम को इम्प्लीमेंट किया जाता है। इसके अलावा SSA Sarva Shiksha Abhiyan के अंडर मदरसा एंड मकतब्स हैं, वहां पर भी इसको इम्प्लीमेंट किया गया। नेक्स्ट है कि ये जो स्कीम है ये बहुत ही लार्ज, अ, स्केल पर स्कीम को इम्प्लीमेंट किया गया था, तो इसमें सेंटर एंड स्टेट लेवल पर कितना कितना शेयर होता है, तो सेंटर लेवल पर 60% एंड अगर स्टेट लेवल की बात करें तो स्टेट लेवल से 40% का शेयर होता है। नेक्स्ट है the meal are to be served in school premises only, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
कि जो ये स्कीम है mid day meal scheme, इसको स्कूल्स में लागू किया गया, लेकिन जो ये मील प्रोवाइड किए गए ना, ये सिर्फ और सिर्फ स्कूल में ही प्रोवाइड किया जाएगा, स्कूल के बाहर प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। इसके अलावा जो कुकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है, मतलब जिस एरिया में खाना बनाया जाएगा वो बहुत साफ सुथरा होगा एंड जब खाना बनाया जाएगा पूरे हाइजीनिक मैनर में बनाया जाएगा बच्चों के लिए। एंड जो स्कूल मैनेजमेंट कमेटी है, जैसे कि इसमें हेड आ गए जो हेड टीचर होते हैं स्कूल के, लोकल इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स आ गए एंड कुछ कम्युनिटी मेंबर्स आ गए। ये जो मैनेजमेंट कमेटी के मेंबर हैं, जो स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के मेंबर हैं, इनका रोल बहुत वाइटल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनको टाइम टू टाइम जो है mid day meal scheme को मॉनिटर करना पड़ता है, ये देखना पड़ता है कि जो इस स्कीम के ऑब्जेक्टिव्स हैं वो टाइम टू टाइम पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे, क्या बच्चों को खाना ढंग से मिल रहा है, साफ सुथरा खाना मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। ये सारा काम स्कूल मैनेजमेंट कमेटी का होता है। एंड जो ये स्कूल मैनेजमेंट कमेटी है ये मैंडेट है, इस, इसको तो होना ही है जो स्कूल में, क्योंकि इनको ये ध्यान रखना पड़ता है कि स्कूल अच्छे से फंक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इसके अलावा स्कूल डेवलपमेंट प्लान को इनको प्रिपेयर करना पड़ता है। तो ये सारी बातें जो हैं ये RTE एक्ट में कही गई हैं, Right to Education Act 2009, जो मैंने आपको ऑलरेडी करा रखा है। ठीक है, चलिए अब मिलते हैं Next Video में। टिल then bye bye. तब तक के लिए जितना मैंने पढ़ा है इसको प्रिपेयर कीजिए। Thank you so much.